हाय फ्रेंड, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल के एक नए और फ्रेश एपिसोड वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस पौधे के माध्यम से सोना बनाने का तरीका बताऊंगा। दोस्तों, इस पौधे को अक्सर आप अपने घरों के आसपास में जरूर देखते होंगे, और क्यों नहीं देखते होंगे दोस्तों, क्योंकि पौधा ही है इतना बड़ा चमत्कारी। इसके फल को सावन के महीने में भगवान शंकर जी को चढ़ाया जाता है और इसके फल के बिना ये भी बताया जाता है कि भगवान शंकर जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। दोस्तों, यह फल जो है बहुत जहरीला भी होता है। आज मैं आप लोगों को इसके पौधे के माध्यम से स्वर्ण बनाने वाला यानी कि सोना बनाने वाला सबसे सरल आसान घरेलू प्रयोग बताऊंगा। प्रयोग करके देख सकते हैं। इसका प्रयोग आयुर्वेद में भी किया जाता है और इसका प्रयोग दोस्तों तंत्र में भी किया जाता है। तो मैं आप लोगों को दोनों प्रयोग बताऊंगा। वीडियो को अपने फायदे के लिए एक बार पूरा जरूर देखना। अगर हमारे वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी जरूर करना। सबसे पहले इसका आयुर्वेदिक प्रयोग जानते हैं। तो दोस्तों, इस पौधे के बीज का प्रयोग लकवा के बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके जो बीज होता है दोस्तों, इसका तेल निकाल करके अगर लकवाग्रस्त अंग पर मालिश किया जाए तो किसी भी प्रकार के जो लकवा की बीमारी होता है कुछ ही दिनों के भीतर में ठीक हो जाता है। साथ ही साथ इसके जो तेल होता है, इसे अगर आप गंजे सर पर मालिश करते हैं तो गंजे सर पर कितना भी पुराना गंजे जो सर हो वहाँ पे फिर से बाल आना छोटा छोटा शुरू हो जाते हैं। तो ये थे आयुर्वेदिक फायदे। आप जानते हैं इसके पौधे से किस तरह से सोना बनाया जाता है, यानी कि सोना निर्माण किया जाता है। तो दोस्तों, इसका जो बीज होता है ना, इसका तेल निकाला जाता है। आप इसका बीज का तेल निकाल सकते हैं या इसके जो रस होता है दोस्तों, इसे भी आप निकाल सकते हैं। तो इसका बीज का रस या दोस्तों आप इसके रस का भी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। दोनों का प्रयोग कर सकते हैं, पत्ते का रस निकाल सकते हैं या बीज का तेल निकाल सकते हैं। तो इसे क्या करना होता है, शुद्ध तांबे में डालना होता है डमरू यंत्र के साथ में, ठीक है। शुद्ध तांबे में जो इसके बीज का रस होता है, इसके जो रस होता है पत्ते का रस, इसे आपको शुद्ध तांबे में डालना होता है और अट्ठाईस दिनों तक डमरू यंत्र में रख करके गर्म आंच पे पकाया जाता है। और मध्यम गर्म आंच पे पकाना, एकदम धीमी धीमी मध्यम गर्म आंच पे। तो दोस्तों, इसे क्या होता है आप देखेंगे, अगर अट्ठाईस दिनों तक धीरे धीरे मध्यम गर्म आंच पे पकाते हैं तो अट्ठाईस दिनों के भीतर में आप देखेंगे जो आप तांबे डालेंगे, शुद्ध तांबा होना चाहिए, शुद्ध तांबे स्वर्ण में परिवर्तित हो जाते हैं। काफ़ी हद तक जिनकी नीयत साफ होती है, बहुत से लोग स्वर्ण बनाने के, स्वर्ण निर्माण करने के लिए प्राचीन समय में ये सारे प्रयोगों को किया करते थे, ठीक है। तो अगर आपके नीयत साफ है, अगर आप भगवान शिव के भक्त हैं तो दोस्तों आप देखेंगे अट्ठाईस दिनों के उपरांत में आप जो रखे रहेंगे डमरू यंत्र में जो तांबे व स्वर्ण में परिवर्तित हो जाएंगे। इतना ज़्यादा पावरफुल होता है ये पौधे। दोस्तों, ये नियत के ऊपर भी निर्भर करता है, आपकी नियत कितना साफ है। अगर आपकी नियत साफ है तो दोस्तों ये भी कहा जाता है पत्थर पे भी भगवान नज़र आने लगते हैं। अगर नियत साफ नहीं है तो भगवान पे भी पत्थर नज़र आने लगते हैं। तो ये अपनी अपनी नियत के ऊपर भी निर्भर करता है। देखिए दोस्तों, प्रयोग करने में किसी भी तरह की कोई हर्ज नहीं है, प्रयोग करके देखिए। अट्ठाईस दिनों की बात है, अट्ठाईस दिनों के भीतर में जो तांबे रखेंगे डमरू यंत्र में और स्वर्ण बन जाएंगे। बहुत से लोग कमेंट करेंगे कि डमरू यंत्र क्या है, तो आप गूगल में सर्च करके डमरू यंत्र भी आप खोज सकते हैं। डमरू यंत्र एक तरह के पकाने वाला यंत्र होता है। दोस्तों, मैं कमेंट भी डिसेबल करूंगा, बहुत से लोग अनाप शनाप कमेंट करेंगे। वीडियो अच्छी लगी है, जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए। धन्यवाद।